सभी को नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है हमारे YouTube channel पर। तो आज हम आपके लिए एक इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आए हैं जिसमें आपको काफी कुछ जानने को मिलेगा और बहुत मजा आएगा, इसलिए वीडियो को अंत तक देखें क्योंकि बहुत सारी जानकारी आपको वीडियो के एंड में मिलेगी। तो चलिए साथ मिलकर ये वीडियो देखते हैं और आपसे यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए ऐसी लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.
हमारे वैसे तो बहुत ज़बरदस्त किस्म के कई जर्नलिस्ट हैं, उन्हीं में से एक जो है वो अबसार आलम साहब हैं और उनका आर्टिकल एक जो अभी आया है दो दिन पहले, बहुत उसके ऊपर जो है आप क्या कहेंगे, बहुत बात की जा रही है और बहुत बोल्ड होकर उन्होंने लिखा है।
देखें, मैं आरजू, मैं अब कहाँ से शुरू करूं, कहाँ से ख़त्म करूं, डेली बेसिस पे शर्मिंदगी के अलावा कुछ नहीं नजर आता। देखा जाए तो अबसार आलम साहब का जो आर्टिकल है, मैं समझता हूं इसको सात हजार जबानों में ट्रांसलेट करके दुनिया को बताना चाहिए कि यहाँ बाईस करोड़ लोगों की जिंदगी कैसे गुजर रही है। और मैं समझता हूं कि आज ये जो सुप्रीम कोर्ट में ड्रामा जारी है, मैं यहाँ पे अर्ज करना चाहूंगा, पचपन हजार केसेस हैं इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग, पचपन हजार से ज्यादा, दो लाख से ज्यादा हाई कोर्ट के हाई कोर्ट के केसेस हैं जो सारे चार सूबों के अंदर हैं। लेकिन क्या वजह है ये इन्हें सिर्फ सियासी सियासी केसेस क्यों इतने अच्छे लगते हैं जिन पे ये सुओ मोटो एक्शन और सारे के सारे इकट्ठे होकर बैठ जाते हैं? वजह क्या है? ये एक सवालिया निशान है बाईस करोड़ लोगों के लिए। आज इनको वो खातून, आज वो इनको शख्स नजफ और वो जो औरत मासूमा है जिसके लिए वो हाउसिंग सोसाइटी के एक इंसान को उठा के, एक मालिक को उठा के जाके तशद्दुद किया गया और उसको मार मार के कहा जाता था कि इनको अपनी हाउसिंग सोसाइटी के ट्रांसफर पेपर्स पे साइन करो, आज इनको वो क्यों नहीं नजर आ रहा? आज बाईस करोड़ लोग ही नजफ और मासूमा बन चुके हैं, इनको वो क्यों नहीं नजर आते? इस वक्त मैं समझ नहीं आ रही कि कहां से शुरू किया जाए क्या। और अबसार आलम का आर्टिकल मैं समझता हूं, एक तो मैं उनको दाद देना चाहूंगा कि उन्होंने किस जुर्रत और बहादुरी का जो है वो मुजाहरा करके आर्टिकल लिखा है, एक ऐसे कंट्री के अंदर जहां पहले उनके बच्चे को भी तशद्दुद का निशाना बनाया गया और खुद भी उनको गोली लग चुकी। आफरीन है मेरा, मैं सलूट पेश करूंगा अबसार आलम को। और मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूं बाईस करोड़ लोगों से कि प्लीज उनके आर्टिकल को पढ़ें और सोचें कि आप कहां खड़े हैं। और ये जो अदालतें हैं इनको सिर्फ सियासी हल्के, सियासी पार्टियां ही क्यों इतनी ज्यादा जो है उनको अजीज है? आप बाईस करोड़ लोगों को क्यों रिजेक्ट किया जा रहा है, निगलेक्ट किया जा रहा है, मेरी समझ से बाहर है। लेकिन इसमें आज मैं जो कुछ और चीजें बात करना चाहूंगा, हा, हामिद मीर साहब ने भी किसी तरह का आर्टिकल लिखा है, आंखें खोल देने वाला। लेकिन ये है कि आज अगर देखा जाए तो कोई पूछने वाला नहीं है, कोई पुरसाने हाल नहीं है। मैंने अगले दिन ट्वीट किया था और मैंने कहा था मेरा क्वेश्चन है बाईस करोड़ लोगों से कि आपको कौन चला रहा है, आज पाकिस्तान को कौन चला रहा है, किसी को पता है?
और मैं दूसरी आज एक मैं दो चार चीजें याद कराना चाहूंगा कि आज पाकिस्तान के अंदर हो क्या रहा है। पाकिस्तान के अंदर वही हो रहा है। रोयदाद खान ने अपनी किताब में लिखा था कि जब सकूत ढाका हो रहा था और वो जब जीएचक्यू के एक कमरे में अंदर दाखिल हुए तो वहां पे झगड़ा हो रहा था कि इस इस जो आखिरी ड्राफ्ट है सरेंडर का, उसके ऊपर पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम लिखा जाए या ढाका स्टैंडर्ड टाइम लिखा जाए। जब टर्किश इस्तांबुल की दीवारों पे पत्थर मार मार के इस्तांबुल की दीवारें गिरा रहे थे तो अंदर जो क्रिश्चियन पोप जो पादरी थे वो इस चीज पे झगड़ रहे थे कि लास्ट सपर, आखिरी डिनर जो था जीसस का, उसमें रोटी खमीरी थी या किस किस्म की थी। हलाकू खान जब घुसा था बगदाद में तो अंदर मौलवी लड़ रहे थे एक दूसरे के साथ कि दाढ़ी शरी दाढ़ी की लेंथ कितनी होनी चाहिए और मसवाक की लेंथ कितनी होनी चाहिए। जब नेपोलियन पीटर्सबर्ग की दीवारों के पास पहुंच चुका था तो अंदर जार आज उस वक्त फैसला कर रहे थे कि शिकार पे जाके आज रीछ मारना है या रेंडियर मारना है, और उस रेंडियर को, रीछ को मार के उसकी जैकेट बनानी है या पेंट बनानी है। गरनाता जब डूब रहा था स्पेन का तो उस वक्त जो अबू अब्दुल्ला था वो मराकशी गोट के ऊपर अंदर डिस्कशन कर रहा था कि आदर ये हलाल है क्या हराम। जब रशिया अफगानिस्तान आ रहा था तो उस वक्त अफगानिस्तान का सदर परेशान था कि बच्चों को दुनिया के किस शहर में जाके समर वेकेशन मनाई जाए। आज वही बात है, जरूरत आपको अकानमी की है, जरूरत आपको अकानमी की है। अभी तुम आपने सरवाइव करने के लिए पैसे मांग रहे हैं इधर उधर से, लेकिन इस साल के अंदर जो कर्जे आपने वापस करने हैं वो कहां से पैसे लाएंगे। लेकिन झगड़ा है कि 80 लोग लाहौर से पकड़े गए हैं तो पेशावर से नहीं पकड़े जा रहे, जेल किस तरह भरनी है, मत किस तरह मारनी है, इस मुल्क को तोड़ना किस तरह है, इसको डुबोना किस तरह है। आज बिल्कुल वही है, गरीब मर रहा है, गरीब को खाने के लिए कुछ नहीं मिल रहा, लेकिन आपके टिम हॉर्टन की लाइनें, तो आपने 61 इयर्स का उस उस फ्रेंचाइज, उस अदारे का इकसठ साल का रिकॉर्ड तोड़ा है आपने। कोई मुस्तकबिल नजर आता है आपको आरजू इस मुल्क का? मेरा ये क्वेश्चन आपसे नहीं,
सर पब्लिक क्यों बाहर नहीं आती? सर पब्लिक क्यों बाहर नहीं आती? बहुत लोग पूछते हैं पब्लिक बाहर नहीं आ रही।
पब्लिक पब्लिक आरजू पब्लिक के साथ आज पहली दफा हादसा ये थोड़ी हुआ, छिहत्तर साल से जूते मार रहे हैं ये इनको, छिहत्तर साल से ये ब्रिटिश एजेंट्स के जो ग्रैंड किड्स हैं ये जूते मार रहे हैं। दूसरा मेरा शिकायत है, ये जो हमारे प्राइमरी स्कूल के टीचर्स और हाई स्कूल के टीचर्स और पटवारियों के और दूसरे मुलाजमों के बच्चे जब सीएसएस करके आ जाते हैं तो क्यों बदला लेते हैं पाकिस्तान से? क्यों अपने आप को पाकिस्तानी नहीं समझते? क्यों वो मास्टर डिग्री अमेरिका और इंग्लैंड आते हैं तो अपना दिल यहीं छोड़ जाते हैं?
क्यों वो इस पाकिस्तान से बदले ले रहे हैं? आज मुझे ये बताएं, आज के जितने जर्नैल जज और जितने आपके सीएसएस करने वाले, मेजोरिटी ऑफ देम वो मिडिल क्लास से आए, लोअर मिडिल क्लास से आए। क्यों पाकिस्तान के कपड़े फाड़ रहे हैं? ये मेरा क्वेश्चन है। आज के लोगों की बात नहीं कर रहा हूं, पीछे माजी में क्या हुआ है, अयूब खान क्या करता रहा, जियाउल क्या करता रहा, दूसरे लोग क्या करते रहे पाकिस्तान के साथ। लेकिन ये कि आरजू में समझ इस बात की नहीं है। मुझे ये बताएं, आपको आगे सरवाइव करने के लिए सियासत की नहीं, इकानमी की जरूरत है। किसी ने आज तक रोड मैप दिया है कि हम किस तरह फैक्ट्रियां लगाएंगे, हम बच्चों को तालीम किस तरह करेंगे, डिजिटाइज पाकिस्तान किस तरह बनाएंगे, डिजिटल पाकिस्तान। इंग्लिश और मैथ की जरूरत है आपको इस वक्त। पाकिस्तान में एक भी इंग्लिश चैनल नहीं है इस वक्त। क्यों नहीं है? क्योंकि फैसले करने वालों के बच्चे लंदन बैठे हैं, फैसले करने वालों के बच्चे लंदन बैठे हैं, और जो सीएसएस करके आ जाते हैं वो पाकिस्तान से बदला ले रहे हैं। ये क्यों हो रहा है इस तरह पाकिस्तान के साथ? ये मेरा क्वेश्चन है, बाईस करोड़ लोगों से ये क्वेश्चन है आरजू। मैं आज एक और बात बल्कि आज मैं बताना चाहूंगा, मैं, मैंने आज एक आज से कुछ साल पहले, पंद्रह साल पहले, दस साल पहले अपने एक जुइश दोस्त से क्वेश्चन किया था। He was doctor, dentist doctor. मैंने कहा यार you genetically superior than us, तुम क्या पैदा ही इस तरह की हुए हो कि हमसे सुपीरियर हो, क्या वजह है? आज मैं मजबूर हूं, आज मैं मजबूर हूं। अजय बंगा जब बन रहा है वर्ल्ड वर्ल्ड बैंक का सदर, आज मैं यही क्वेश्चन उनसे पूछने पे मजबूर हो रहा हूं। लेकिन किस तरह पूछूं क्वेश्चन, क्योंकि हमें तो बिछड़े हुए उनसे छिहत्तर साल अभी हुए हैं, छिहत्तर सालों में इतना गैप दे गए वो हम लोगों को। मैं मैं क्वेश्चन पूछना चाहता हूं, ये सारे जो मिडिल क्लास करके सीएसएस करके ऊपर आए, जो जर्नैल बने हैं, जज बने हैं, मैं उनसे क्वेश्चन करना चाहता हूं यार, बच्चे लंदन में जाके सेटल कर लेना या टोरंटो में घर ले लेना, तुम्हारी जिंदगी की मेराज यही है? ये साथ जाएगा तुम्हारे? मुझे कल किसी ने एक, एक तस्वीर भेजी है, एक सैगल साहब जो सैगल साहब है उनकी कब्र की तस्वीर भेजी है, जो जिसने एशिया की सबसे बड़ी टेक्सटाइल फैक्ट्री लगाई थी पाकिस्तान के अंदर। आज की उसकी कब्र के हालात देख के मैं हैरान हो गया। ये जजेस, ये जर्नैल, ये सारे आपके सेक्रेटरीज, इन्हें इन्हें मौत से डर नहीं आता? ये मरना है हमने एक दिन, तो किस तरह मरना है हमने, क्या नाम छोड़ के जाएंगे? वो तुम्हारे पोते दोते तुम्हारे गाड़ियों के नंबर नोट करेंगे। ये ईंटों के जो घर बना रहे हो तो तीस साल पच्चीस साल इसकी एज होती है। क्यों नहीं इस पाकिस्तान को बचाने की कोशिश करते? ये अजय अजय बंगा यहां से पैदा क्यों नहीं हो रहा पाकिस्तान से? ये मेरा क्वेश्चन मार्क है। ये मोदी पाकिस्तान से पैदा क्यों नहीं हो रहा यहां से? क्या वजह है? इंफीरियर है तुम्हारे डीएनए, इतना इंफीरियर है।
क्या वजह? ये क्वेश्चन है आरज़ू, मैं आज मैं बड़ा मैं बड़े
सर ये तो अ, सर ये तो अब मेरा ख़्याल है यही चाह रहे हैं कि बस कहीं से फंड आ जाए और उसके बाद ये फिर उसको खा पी के बराबर कर दें।
तो फंड नहीं आरज़ू आरज़ू नहीं, फंड तो छिहत्तर साल से खा रहे हैं ना भाई। लंदन दुबई लंदन दुबई तो जा रहा है सारा पैसा छिहत्तर साल से। क्या करेंगे उसका? लंदन के मकान साथ ले जाएंगे कब्रों में ये? क्या करेंगे इसका? किसी को लेगेसी का शौक ही नहीं है बाईस करोड़ लोगों में से, अच्छाई करने का शौक ही नहीं है।
हुँ।
इस्लाम को भी खराब किया, कल्चर को भी खराब किया, डीएनए भी खराब किया, अपनी मां के कपड़े फाड़ने सुबह शाम। मैं तो हैरान हो गया हूं, मैं देखता हूं डेली पे। आज अबसार आलम का आर्टिकल देख के मैं तो हैरान हो गया हूं किस तरह चार टीवी चैनल्स का एक मालिक उसको पकड़ के मारा गया और उसके उसे चैनल खोलिए छीन लिए गए उसे। किस तरीके से इस्लामाबाद के अंदर से अगवा बराए तावान आठ आठ लाख आठ आठ करोड़ रुपया दे के लोग छूट रहे हैं। आज फिर वही हो रहा है।
हुँ।
और कराने वाले कौन है? जिन्होंने कस्में खाई हुई है पाकिस्तान को प्रोटेक्ट करने की।
बिल्कुल सर, उसमें नाम लिखे हुए हैं उन्होंने।
नहीं आरज़ू, दुख दुख, दुख होता है, मैं क्या कहूं फिर हमारे जैसा बंदा दुख है। आपको मैं सबसे बड़ी बात बताता हूं, ये जो पाकिस्तान में रहने वाले तो इनके तो सुन हो चुके हैं ना, ये they are immune.
हुँ।
Washington DC में बैठ के दुख इसलिए होता है कि दुनिया की हर कौम तरक्की कर रही है, हर कौम तरक्की कर रही है। आप पस्तियों की दुनिया राइट साइड पे जा रही है, आप लेफ्ट साइड पे जा रहे हैं। और आपके पठान भाई अब छोड़ गए यार जिहाद का नाम, वो तरक्की की तरफ जा रहे हैं। आर्मी बेसिस के ऊपर वो अपने ट्रेड सेंटर्स बना रहे हैं। और तुम्हारा ये अमीरुल मोमिनीन जो है तुम्हें कहता है जिहाद करना, किस चीज का जिहाद करना तुमने? तुम्हें जिहाद के स्पेलिंग नहीं पूरे आते, तुम्हारे डीएनए में नहीं जिहाद करना। आज तक खड़े हुए लड़े हो किसी से? साइकिल का टायर फटे तो सारे भाग जाते हो। लेकिन मैं इससे दुख होता है आरज़ू, वजह यह है कि अब मैं वॉशिंगटन डीसी बैठा, हर कंट्री आपको क्रॉस करता जा रहा है, हर कंट्री आपको क्रॉस, अफगानिस्तान बेहतर, नेपाल बेहतर, भूटान बेहतर, हर चीज बेहतर।
हुँ, बिल्कुल। बांग्लादेश, बिल्कुल।
और बांग्लादेश तो आप टच ही नहीं कर सकते उसको, उसको तो तीस बिलियन डॉलर के करीब फॉरेन रिजर्व है उनको टच नहीं, आपका सारा कॉटन का कारोबार वो ले गए।
हुँ। हुँ।
उन्होंने शुक्र किया आपसे जान छूटी, शुक्र किया उन्होंने जान छूटी। लेकिन ये कि मैं अब क्या बताऊं कि मैं किससे बात करें, मुझे समझ नहीं आती कि पाकिस्तान में बात किससे की जाए। कई दफा मैं सोचता हूं
सर चाहा तो यही जाते हैं सर आर्मी चीफ ही होते हैं, आर्मी चीफ ही हर चीज़ में होते हैं, पाकिस्तान में।
आर्मी चीफ का क्या करना है मैंने, आर्मी चीफ तो पहले भी कई आए तो कई गए। मैं तो सोच रहा हूं कई दफा आईएमएफ के पास चला जाऊं, यहां जाके रिटर्न एप्लीकेशन दूं, यार ये क्या कर रहे हो हमारे साथ, इन लोगों को पैसे देते हो, ये सारे लंदन और दुबई ले जाते हैं, तुम्हें आंखों से अंधे हो तुम।
क्या करूंगा मैं, समझ नहीं आती कहां से शुरू करें, कहां खत्म करें। सारा दिन सोचा जाता है, सोच रहे एक आर्टिकल से अभी मैं दो दिन परेशान रहता हूं, एक नया को आर्टिकल लिख देता बंदा, और हकीकतें लिख रहे हैं लोग, लिख रहे हैं, चीख रहे हैं, पता है सबको क्या हो रहा है, लेकिन ये कि कोई बचाने वाला नहीं।
हुँ।
जितने लौंडे लपाड़े हैं सीएसएस करके लूट रहे हैं पाकिस्तान को, सारे लूट रहे हैं।
और सर बहुत हिम्मत है अबसार आलम साहब की, क्या कुछ नहीं हुआ उनके साथ, फिर भी वो लिख रहे हैं माशाअल्लाह।
मैं समझता हूँ अल्लाह ताला उनकी जान को बचाए, उनको उनको उन पे हौसला हो, उनको बचे रहे। उनके जो बच्चे के साथ जुल्म हुआ था, मैं तो यकीन करें बर्दाश्त नहीं कर सकता, उनको भाग जाना चाहिए था छोड़ के। ये तो ये तो बाईस करोड़ लोग पता नहीं किस तरह हास्टेज बन के बैठे हैं, किसी की जिंदगी सेफ नहीं है, किसी की इज्जत महफूज नहीं है। हाँ, हैरानगी वाली बात है। मैं
बिल्कुल, उन्होंने जैसे लिखा है कि लोगों के घर के दरवाज़े तोड़ के अंदर अंदर घुस गए और फिर वहाँ पे जो मार मार-धाड़ की है इन्होंने।
और वो जिस बंदे की हाउसिंग सोसाइटी थी उसका सुसर बेचारा फौत हो गया, उसको मारते रहे जाके वो अपने सेफ हाउस के अंदर, और फिर उसको कहते रहे वो साइन, साइन करो, पचास परसेंट हाउसिंग सोसाइटी नजफ को दो, पचास परसेंट वो मैडम को मासूमा है लंदन में रहती है, पचास परसेंट उसको दो, खुला लिखा हुआ है सामने।
हाँ। हुँ। हाँ।
लेकिन वो सुओ मोटो नजर आता है तो सियासत में नजर आता है।
बिल्कुल।
चले कोई नहीं, आरज़ू कोई नहीं, आ, हमारे जैसे बंदे कई हैं, मैं अकेला नहीं हूं। आज मैं बल्कि एक और दुख की बात आपको बताना चाहता हूं। इटली के पास एक किश्ती उल्ट गई है जिसमें साठ बच्चे मारे गए, लड़के लड़के बच्चे नहीं, उसमें बारह बच्चे भी थे।
जी।
उन साठ में से मैं गारंटी करता हूं चालीस गुजरात और मंडी बहाउद्दीन के मेरी नस्ल के लोग थे वो,
बिल्कुल।
मेरी नस्ल के लोग थे वो।
हुँ।
मैं उन्हीं से मैं उन्हीं का हिस्सा हूं। दुख होता है यहां से कमा कमा के हम अपने नाखनों की कमाई भेजते हैं पाकिस्तान डॉलरों रियालों की शक्ल में, और सारे भेजते हैं पैसे, और वो पैसा हमारे सामने लंदन और दुबई जाता है। फिर ये कहते हैं पैसा भेजो पाकिस्तान बचाओ, पैसा भेजो। और किन्हीं के मां माओ के बच्चे थे वो, खबर भी नहीं दी किसी ने पाकिस्तान में। साठ बच्चा मरा है वहां, साठ लड़का मरा है जवान। केस होना चाहिए इनको, सुओ मोटो एक्शन उसके खिलाफ क्यों नहीं लिया जा रहा कि सारी जवान जो यहाँ पे हमारे जो जितनी यूथ है बेरोजगारी की वजह से जलील हो रही है, इसका सुओ मोटो एक्शन किसने लेना है?
बिल्कुल, हुँ। हाँ।
कौन लेगा इसका? कोई है मां ने पैदा किया सुओ मोटो एक्शन लेने वाला?
हुँ।
साठ माओ के बच्चे आज मरे हैं वहां।
बिल्कुल। और यही ज़िम्मेदार हैं।
और वाहिद एक मुल्क है, हाँ चैलेंज ये जरूर है कि वाहिद मुल्क है कलमे की बेस पे बना, बड़ी दलेरी से किसी ने कहा था। सऊदी अरेबिया भी नहीं बना, ये बना है। उठो सुनो यार, इसकी बात सुनो, बताओ इसको कलमे की बेस पे बना था। कहा आज साठ बच्चों के साठ माओ के बच्चे मरे हैं। कौन है आरज़ू, मजा नहीं है, लेकिन ये क्या करें, कोई समझ नहीं आती।
सर और
मैं क्या कहूं, कहां से शुरू करूं, कहां खत्म करूं। आज मैं जब अपने पांव डालता हूं उन बापों के जूतों में जिनके बच्चे मर गए आज डूब के, उनकी माओ को जब देखता हूं दिल फटता है। लेकिन ये जालिम, ये जितने लोग हैं जालिम, ये ये
लेकिन सर हमारे मुल्क में तो ज़िंदगी की कोई कीमत नहीं है सर, रोज़ इतने लोग मरते हैं, अगर इन्हें थोड़ा-सा भी एहसास होता तो ये कुछ ना कुछ तो करते बचाने के लिए लोगों
आरज़ू आरज़ू मैं मैं पहली दफ, पहले कई दफा उमरा करने जा चुका हूं, मैं फिर जा रहा हूं उमरा करने। मुझे सबसे ज्यादा अफसोस वहां जाके होता है, हज करने में, उमरा करने में सबसे ज्यादा पाकिस्तानी वहां पे, और मैं वहां बैठ के रोता हूं कि मेरे मालिक तू ना इनकी दुआएं सुनता है ना इनकी बददुआएं सुनता है। आप तो खुदा ने पता नहीं हमारे से मुंह ही दूसरी तरफ कर लिया पाकिस्तान से। मैं आज आपसे एक छोटी सी बात पूछना चाहता हूं। हॉलोकॉस्ट हुआ था सेकंड वर्ल्ड वार में, आज भी मूवीज बन रही, किताबें लिख रही लिखी जा रही। दुनिया की वाहिद कौम है जिसके जो मजलूम तरीन और गरीब तरीन है और पाकिस्तान बदतरीन है। इस्लाम मुसलमान देखें देखें किस तरह कीड़ियों की तरह मारे जा रहे हैं दुनिया में, कीड़ियों की तरह। कभी जलजले में मर रहे हैं, कभी अमेरिकन जाके कभी मार रहे हैं वहां पे इराक में मार रहे हैं, कभी लीबिया में मार रहे हैं, कभी कहां मार रहे हैं, कभी यमन में मार रहे हैं, कहीं किधर कर रहे हैं, किधर कुछ कर रहे हैं। कीड़ियों को कोई आवाज उठाने वाला ही नहीं, कोई पूछने वाला ही नहीं। मैं अगले अगले सेगमेंट में आपके साथ ये करना चाहूंगा, अभी जो दो पाकिस्तानी गुआंतानामो बे से छोड़े गए, जरा उनकी स्टोरी देखें, उनकी स्टोरी देखें।
हुँ।
बीस बीस साल गुआंतानामो में भी गुजार के गए हैं बगैर चार्जेस के। आज अमेरिका या यूरोप के अंदर वो होते तो उन्होंने दस दस बिलियन डॉलर लेने थे अपने पेन एंड सफरिंग। आज आफिया सिद्दीकी के लिए कोई बोलने वाला इंसान है दुनिया में? क्या जरूरत है? क्योंकि डॉलर पाउंड अटैच नहीं ना उसके साथ। उसकी बदकिस्मती है कि पाकिस्तानी है, उसकी बदकिस्मती क्योंकि मुसलमान है वो। लेकिन बस, बस मैं इसमें आरजू क्या करूं, अबसार आलम का मैंने सुबह आर्टिकल पढ़ा, मैं बड़ा जख्मी हो गया वहां।
लेकिन सर हमारे अपनी भी तो बहुत गलतियाँ हैं ना, ऐसे ही तो नहीं कोई पीछे पड़ जाएगा मुसलमानों के। अपनी भी कुछ ना कुछ गलतियाँ हैं जिसकी वजह से ये हाल हो रहा है।
नहीं, गलतियां सारी अपनी है, किसी की कौन सी गलतियां भाई?
हुँ।
अब पाकिस्तान के अंदर लीडर ना बन रहा हो तो उसमें किसी दूसरे का कसूर है? पाकिस्तान से अंदर से अंदर से यहां से कोई कोई एक मोमन मर्द, मर्द मोमन ना पैदा हो रहा हो, यहां से एक मर्द ना पैदा हो रहा हो लीड करने के लिए, जो उठता है खा पी जाता है, तो किसी दूसरे का कसूर है?
हुँ।
चैलेंज करने के लिए तो क्या देते, दुनिया की सबसे बड़ी फौज, ताकतवर फौज है हमारी, तो ये मुसाद के बाद दूसरी आईएसआई एजेंसी है, और पठान जो आपने खुद पाले थे वो तो संभाले नहीं जा रहे आपसे। मुझे बताएं, आज वो वो इनको कर्नल इमाम तारड़ था जिसका नाम जो कहते थे मुल्ला उमर का टीचर था, जिन्होंने मारा था उसको, वो टीचर था वो उसका, उसको जाके इन्होंने इस बार करनी सिखाई है। आज वही आपके गले पड़ गए, आप लेट गए उनके सामने। तो दुनिया का क्या कसूर है इसमें? दुनिया का क्या कसूर?
सर, अमजद शोएब साहब
आपका लंदन, आपका लंदन अमेरिका से प्यार कनाडा से छूट ही नहीं रहा। आपकी बर्बादी का बायस सिर्फ सही है। लंदन के प्लाजे, लंदन में प्रॉपर्टियां, दुबई की प्रॉपर्टियां, that's it period. Bajwa साहब के बच्चे कहां हैं आज मुझे ये बता, दुबई में या लंदन में? पाकिस्तान में है बैठे वो?
नहीं, किसी के भी नहीं है सर, किसी आर्मी चीफ के बच्चे यहाँ नहीं है।
फिर किसी जज के नहीं है।
हुँ।
और मैं अठारहवें ग्रेड का कोई सीएसएस बंदा, उसका बच्चा को नहीं बैठा, आप कह रहे हैं उसकी बातें कर रहे हैं। ये लंदन ने आपको तबाह किया, आपके दिमाग से लंदन ही नहीं निकल रहा। खुदा बना लिया आपने लंदन को, खाना काबा बना लिया, नौज़ बिल्ला। कोई एक शर्मो हया, कोई कुछ देखो यार, कैपिटल सिटी के अंदर आज अबसार आलम ने जो लिखा है, कैपिटल सिटी के अंदर ये हो रहा है,
बिल्कुल।
उठाया जा रहा है और फिर किस तरीके से खूबसूरती से पैसे लिए जा रहे हैं और प्रॉपर्टियां छीनी जा रही हैं।
और सर उसी सेक्टर में हो रहा है जहाँ मैं रहती हूँ। <laughs> बिल्कुल एफ इलेवन लिखा है। सेम इधर ही हो रहा है। लेकिन सर अ, अ, वो हम अगर अमजद शोएब साहब की बात कर रहे हैं, लेफ्टिनेंट जनरल अमजद शोएब साहब को जो अरेस्ट किया है, उसको आप किस तरह देख रहे हैं?
क्या फर्क पड़ता है भाई, क्या फर्क पड़ता है?
हाँ।
पहले कम हुआ है सारे, हर हर दौर में ही होता जा रहा है, कोई पूछने वाला वो मेरे ख्याल, मेरा जो अंदाजा है उनको पकड़ने का, वो तो एक सिग्नल भेजा गया मेरा ख्याल रिटायर फौजियों को, भाई ये बस करो, आगे जाओगे तो अब अब रेड लाइन ये है मेरे ख्याल में। लेकिन ज्यादती है, ज्यादती। उनका जो मैंने सुना जो उनके ऊपर उन्होंने वी लाग उन्होंने किया था, it was not below the belt. अगर उन्होंने बात कर भी दी है, जो कुछ भी है, मुंह लोगों के जबानें बंद करो, हालात ठीक करो। लोगों की जबानें बंद करने से हालात ठीक नहीं होते भाई। ये वही चीज इन्होंने की है, कहते सर में दर्द है सर काट दो, ये इस तरह सर दर्द नहीं ठीक होता, इसको दवाई चाहिए होती। लेकिन क्या करें, एक लैंड एक ऐसी है अनप्रडिक्टेबल है, जिसको कोई, जिसका वाली वारस ही कोई नहीं है। मेरा तो आज आपसे क्वेश्चन है, बल्कि मेरा, मैं सोचता हूँ किसी वक्त आप, आप, आपका इंटरव्यू करूं आरजू, आपसे पूछने को दिल कर रहा है आज वो, आ, आपको कौन इस वक्त गवर्न कर रहा है, आपकी स्टेट कौन चला रहा है?
कोई नहीं चला रहा सर, ऑटो पायलट पर है पाकिस्तान इस वक़्त।
यूएफओ, यूएफओ।
हाँ।
लेकिन बस, लेकिन
लेकिन सर अब बहुत से हम अ, देखते हैं ब उस पे सोशल मीडिया पे और यूट्यूब पे कई वीडियोज़ आती हैं जो लोग रोड पे जाके लोगों से बातें कर रहे होते हैं। कई लोग कहते हैं कि हमें जी वो अ, इंडियन प्राइम मिनिस्टर का नाम लेते हैं कि नरेंद्र मोदी जैसा कोई प्राइम मिनिस्टर चाहिए। आपके ख़्याल से यहाँ पे कुछ पॉसिबल है?
<laughs> पॉसिबल ये तो मजाक, आरजू तो, आरजू ये तो मजाक
पहले तो इतना बुराइयाँ होती थी उनकी बीजेपी और पता नहीं आरएसएस और पता नहीं क्या-क्या सुनने में आता था।
नहीं, नहीं, आर आरजू मुझे ये, आपके पास मनमोहन सिंह जैसा है लीडर, नरसिम्हा राव जैसा लीडर है आप,
अब लोग एकदम उल्टी बात करते हैं। हुँ।
मोदी मोदी साहब जैसा तो बाद में चले बात की जाएगी, पिछले में बात कर रहा हूँ, पिछले दस लीडरों की बात कर रहा हूँ, लाए ना उन जैसा कोई निकाल के, कपड़े उनके देखें, उनके बच्चे भी वही होते हैं, कपड़े भी वैसे ही होते हैं।
हुँ।
मैं किसी वक्त एक बताऊंगा आपको बात, हमारे एक वजीर आजम गए थे वहां पे, तो उन्होंने दिन में कुछ तीन सूट चेंज किए थे, तो मुझे किसी ने बताया कि कॉटन की साड़ी में आई थी आ, सोनिया गांधी और साथ उनके थे मनमोहन सिंह। सारा दिन उसी उसी साड़ी कॉटन में वो रही, उसी उन्हीं कपड़ों के अंदर मनमोहन मनमोहन सिंह रहे, कॉटन के कपड़ों। और उनकी इस तीन मीटिंगों के अंदर हमारे प्राइम मिनिस्टर ने, जो यहां से पाकिस्तान से एक बहुत खूबसूरत प्राइम मिनिस्टर गए थे पाकिस्तान से, उन्होंने को पच्चीस पच्चीस हजार डॉलर के तीन सूट चेंज किए थे।
ये मांगने जाते हैं बाहर के दौरों पे तीन तीन सौ लोगों को साथ लेके, तीन तीन सौ लोगों को कुक साथ, फोटोग्राफर साथ लेके जाते हैं और घड़ियां पहनते हैं बीस बीस हजार डॉलर, चार चालीस चालीस हजार डॉलर की मांगने के लिए। अगले हैरान हो जाते हैं, ये मांगने आया यार, इतना बड़ा जहाज लेके आया, तीन सौ बंदा साथ लेके आया मांगने के लिए। शर्म ही नहीं है कोई, कोई मॉरल्स नहीं है, कोई एटिकेट्स नहीं है, कोई मैनरिज्म नहीं है, कोई डिप्लोमेटिक कोई नॉर्म्स नहीं है। क्या करें बंदा, कहां से शुरू करे? लेकिन चले, अब मेरा ख्याल में कि अब आखिरी किस्त चल रही है इस वक्त जो चल रही है, देखें आप, आप
सर ये तो कह रहे हैं कि जून में फिर जाएँगे ये आईएमएफ के पास, अभी एक मिले नहीं है, जून के लिए फिर तैयारी है।
ये ये आईएमएफ के पास इतना जाएंगे, आईएमएफ ही भाग जाएगा, हो सकता है वो बंद ही कर दें दफ्तर अपना, जितना इन्होंने उनके पीछे जाना। क्या वो करें बेचारे। लेकिन ये कि मेरे ख्याल में इस दफा जो आए हैं उन्होंने काफी आंखें दिखाई हैं, उन्होंने कहा कि इंसान के बच्चे बनो।
हुँ।
फिर देखा नहीं आपने, प्राइम मिनिस्टर साहब ने फौरन कहा जी सादगी की मुहिम चला दें, कहते जी हम आइंदा हम कहते नहीं, ये ठीक कुछ शर्म आई यार, देख seventeen point four billion dollar UN ने आपको कहा है भाई आप आप अपने अफसरों को मराआत देते हैं, डेढ़ लाख गाड़ी भाग रही है यहाँ सरकारी पेट्रोल पर।
देखते हैं सर। हुँ। ऐसा ही है।
ये माइंड सेट है शहबाज शरीफ साहब, माइंड सेट पहले अपना चेंज करें, अपने बच्चे लंदन से वापस बुलाएं, पहले अपने बच्चे पहले बुलाएं। अमीरुल मोमिनीन से भी रिक्वेस्ट है, दुनिया की औलादों से जेलें ना भरो, अपने बच्चे भी बुलाओ और प्लस्तर उतारो, खुद भी जेल जाओ। इसको लीडरशिप, इसको लीडरशिप
बिल्कुल। सर वो खुद तो कह रहे हैं मैं नहीं जा सकता, सब लोग जाएँ, बस खान साहब नहीं जाएँगे।
ठीक है।
उनका तो यही है। देखते हैं सर क्या होता है। बहुत शुक्रिया सर कि आपने आज जॉइन किया। Thank you so much. बहुत।